आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर, मैं हूं shubhamsudamaa। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि dream11 में जीता हुआ जो पैसा होता है आप अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं। तो जीते हुए पैसे को अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए आपको पहले अपना अकाउंट वेरीफाई करना होता है, अपना ईमेल, पैन कार्ड और अपना बैंक अकाउंट। जब ये सारा वेरीफाई हो जाएगा इसके बाद आप अपने अकाउंट में पैसे को ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो पूरा प्रोसेस जो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे कि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपको बताता हूं कि आपका जीता हुआ पैसा आप अपने अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे माई बैलेंस का ऑप्शन दिखेगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप माई बैलेंस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा। ऊपर आपको टोटल बैलेंस दिखाई देगा और नीचे आपको तीन तरीके का आपको बैलेंस दिखाई दे रहा होगा। एक होगा एडेड अमाउंट, अगर आप कोई बैलेंस ऐड करते हैं खेलने के लिए वो दिखाई देगा। नीचे अगर आप कुछ जीतते हैं तो विनिंग में दिखाई देगा, इसे ही आप सिर्फ विड्रॉ कर सकते हैं। और तीसरा वाला है कैश बोनस, अगर आप किसी को रेफर करते हैं तो वहाँ से आपको कैश बोनस मिलता है। मैंने इस पर भी एक वीडियो बना रखा है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं कैसे रेफर करके अर्न किया जा सकता है और उससे आप खेल सकते हैं। तो सिंपली आपको वेरीफाई नाउ पर क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे चार स्टेप दिखाई देगा, ठीक है। पहला स्टेप दिखाई दे रहा है मोबाइल नंबर वेरीफाइड करने के लिए, ये ऑलरेडी वेरीफाइड है। जैसे ही आप सारे को वेरीफाई करते जाएंगे, यहाँ पे जैसे वेरीफाई वेरीफाई लिखा है तो वेरीफाइड होता जाएगा। पहले आप ईमेल करेंगे, मोबाइल नंबर तो आप जब अकाउंट बनाते हैं तभी आपका वेरीफाई हो जाता है। फिर आपको ईमेल करना है, इसके बाद आपको अपना पैन कार्ड करना है, इसके बाद आपको बैंक अकाउंट करना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपका मोबाइल नंबर पहले से वेरीफाइड होगा, अब आपको ईमेल वेरीफाई करना है। अगर आपका ईमेल भी पहले से वेरीफाई है, यानी आपने पहले कभी किया है, तो आपको पैन कार्ड करना होगा। तो सिंपली हम करते हैं ईमेल एड्रेस वेरीफाई। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको अपना ईमेल एड्रेस डाल के और गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। तो जैसे आप गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपने जो ईमेल अभी डाला है, ईमेल एड्रेस, उस पर एक ओटीपी गया होगा। सिंपली आपको यहाँ पे वो ओटीपी डाल के वेरीफाई करना है। और जैसे ही हम अपना ओटीपी डालेंगे तो हमारा जो ईमेल है वो वेरीफाई हो जाएगा। देखिए यहाँ पे वेरीफाइड लिख दिया गया है, ठीक है। इसके बाद आपको पैन कार्ड वाले पे क्लिक करना है, पैन कार्ड पे वेरीफाई पे क्लिक करना है सिंपली। तो जैसे ही पैन कार्ड वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको पैन कार्ड पे जो नाम होगा वो डालना है, पैन नंबर डालना है दस टेन डिजिट का। इसके बाद आपको डीओबी डालना है जो पैन कार्ड पे होगा, और इसके बाद पैन कार्ड का फ़ोटो खींच के या स्कैन करके आपको अपलोड कर देना है। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, full name on PAN card and bank account must match, यानी कि जो बैंक अकाउंट में नेम होगा वही पैन कार्ड पे होना चाहिए। बहुत से लोग क्या करते हैं, पैन कार्ड किसी और का डाल देते हैं और बैंक अकाउंट किसी और का डाल देते हैं, ऐसा नहीं चलेगा। अगर आप मान लीजिए कि आपने अकाउंट बनाया है dream11 का और आपके पास पैन कार्ड नहीं है, तो घर में जिसका भी पैन कार्ड हो उसी का बैंक अकाउंट डालिएगा, ठीक है। तो आप उनका पैन कार्ड डाल दीजिए, उसके बाद बैंक अकाउंट डाल दीजिए, आपका मैक्सिमम एक दिन में वेरीफाई हो जाएगा आपका पैन कार्ड, ठीक है। वैसे आधे घंटे में हो जाता है, मैक्सिमम आपका एक दिन लगेगा। तो आपका वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई भी दिक्कत आता है तो comment करके पूछिएगा।
और आपको वेरिफिकेशन में कितना टाइम लगा comment करके जरूर बताइएगा। तो सारा डिटेल डालने के बाद आपको सबमिट डिटेल कर देना है। तो जैसे ही आप पैन कार्ड डिटेल सबमिट कर देंगे तो यहाँ पे देखिए हमारा इन रिव्यू लिखा हुआ आ गया है, ठीक है। ये मैक्सिमम 24 आवर लग सकता है, मिनिमम थोड़ा देर भी लग सकता है, आधे घंटे भी लग सकता है। तो हम देखते हैं हमारा कितने देर वेरीफाई होता है। तो देख सकते हैं हमारा जो पैन कार्ड है वो वेरीफाई हो चुका है। अब क्या करना है आपको, पैन कार्ड वेरीफाई होने के बाद नेक्स्ट स्टेप है हमारा बैंक अकाउंट वेरीफाई, ठीक है। तो सिंपली हमको वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई बैंक अकाउंट डिटेल पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है, सेकंड में फिर से आपको रीटाइप करना है। इसके बाद आपको आईएफएससी कोड डालना है, ग्यारह डिजिट का जो आपके पासबुक पे लिखा होगा। और जैसे आप आईएफएससी कोड डालेंगे तो आपका बैंक नेम और ब्रांच नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। और इसके बाद आप लास्ट में स्टेट सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद यहाँ पे लिखा है अपलोड बैंक प्रूफ, यानी कि आपका जो पासबुक होगा उसके फ्रंट पेज का फ़ोटो खींच के आपको अपलोड करना है, ठीक है। तो सारा डिटेल डालने के बाद आपको सबमिट डिटेल कर देना है। तो जैसे ही हमने अपने बैंक अकाउंट का डिटेल सबमिट कर दिया तो देख रहे होंगे यहाँ पे इन रिव्यू लिखा हुआ आ गया है, ठीक है। ये कुछ टाइम लेगा और मैक्सिमम 24 आवर ले सकता है वेरीफाई होने में। अब आप देख सकते हैं हमारा ऑल डिटेल वेरीफाई हो चुका है, mobile number, PAN card, email address और आपका जो बैंक अकाउंट है। अब अपना पैन डिटेल और बैंक अकाउंट चाहें तो जाके देख भी सकते हैं, ठीक है। अब हम बैक चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ पैसे कैसे विड्रॉ करने हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन आ गया वेरीफाई नाउ की जगह यहाँ पे आ गया विड्रॉ इंस्टेंटली, ठीक है। और आपके में हो सकता है विड्रॉ का ऑप्शन है, बहुत लेवल के ऊपर होता है, विड्रॉ इंस्टेंटली का लगभग 10-20 लेवल के बाद आता है, ठीक है। और यहीं पे आप अपना जो पेन और अकाउंट डिटेल है वो नीचे जाके केवाईसी में देख सकते हो। तो सिंपली विड्रॉ इंस्टेंटली पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप विड्रॉ इंस्टेंटली पे करेंगे तो आपको यहाँ पे लिखा है मिनिमम आप एक दिन में पचास रुपये और मैक्सिमम एक करोड़ रुपये तक आप विड्रॉ कर सकते हैं। आपको अब आपको यहाँ पे अपना अमाउंट भरना है और यहाँ पे सिंपली आपको विड्रॉ नाउ पे क्लिक करना है। इससे इसके बाद आपसे कंफर्म पूछेगा, जैसे आप कंफर्म करेंगे आपके अकाउंट में तुरंत ही ये पैसा चला जाएगा। आपको वीडियो कैसा लगा comment करके बताइए और आपको वेरीफाई करने में अपना पैन कार्ड और अकाउंट कितना टाइम लगा ये भी comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कोई भी दिक्कत आता है तो comment करके पूछिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thank you for watching this video.